अगर आप मुवाय रेपेरिंग के स्टुडेंट हैं या आप रेपेरिंग सीखना चाहते हैं या आप सीख रहे हैं तो अभी के अभी सब्सक्राइब करें लाल बटन को और सब्सक्राइब के बाद इस बैल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिले हमारे चनल का लेटिस वीडि हमने complete किया है दोस्तों मैं यह कहना चाहूंगा कि आप लोगों ने हमारे चैनल को trust किया और उसको subscribe कर देंगे और दोस्तों कहीं न कहीं आप से से बहुत कुछ सीखने को आपको जरूर मिला होगा दोस्तों आज मैं आपको बहुत महतूर और बहुत इंपोर्टेंट जानकरी देने वाला हूं और यह जानकरी आपके लिए बहुत ज़्यादा जोरी है अगर आप एक विद्धाती हैं अगर आप सीखना जाते हैं अगर आप सोच रहें कि आप किसी मोगा रेपेरिंघ के इंस्टिट जूरे यह बहुत बढ़ाá कुछ पर्ख है और उनको थोड़ा जो मैं आपसे देने वाला हूं कुछ सवाल उनसे वह पूछी जाओ दोस्तों क्या होता है कि बेसिकली जो मेरे पास में जो बच्चे आते हैं जो पूरे इंडिया से आते हैं अलग-अलग सहरों से आते हैं इंडिया से बाहर से आते हैं तो नॉलेज है वो बिल्कुल जीरो है दोस्तों उनको कुछ नहीं पता रहता है उनको कॉंपरेंट की डिटेलिंग नहीं पता होता है उनको किसी प्रकार की टेस्टिंग का नॉलेज नहीं होता है टेस्टिंग को तो बहुत दूड की बात होती है दोस्तों उनको मुवाय रिपे साथ में भी आपको वहां पे कुछ नहीं मिलता है अब सबसे बड़ा में इंपोर्टेंट जो बात है आपके साथ में हो रहा है वो है आपका समय दोस्तों मैं यह नहीं हाधि prayer से जादए से जादा समय सिफ सीखने में निकाल देंगे तो दोस्तों इसमें आप क्या सीख पाएंगे में कोई समझ में नहीं आता है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंका कि अगर आप को इंसिटूट को जॉइन करने से पहले उनसे कुछ बहुत ही बेसिक सवाल पूछी दोस्तों कि वो इतने बेसिक होते हैं कि अगर उनका आंसर जैसे कि अगर मैं अपने स्टुडेंट से जो दस दिन पढ़ा हुगा स्टुडेंट बहुत मेरा कोई से भी बैच का दस दिन से जबर पूखे का दोस्तों तो दोस्तों दोस्तों उनसे जरा सवाल के आंसर मिल जाने पर अगर आगये डे लता है कि वह आंसर साही साही मिला है तो उसको कीजएगा अन१った हो को ध्यिक Bene Cambridge नहीं है तो में दोस्तों कि वह आपको 20-30 मेने में कुछ कई कर पाई me हैं तो दोस्तों सबसे पहला सवाल है वो है जैसे आप उंस से पूछेगा कि ऐफ presents 세н 결le आते हैं क्योंकि दूस्तो एडवांस लेवल पर मुवाय रिपेरिंग होना बहुत ज़्यादा जोड़ी होता है दूसरी उनसे सवाल जरूर पूछे का दूस्तो कि जो फॉनों में जनरली लगे होते हैं ऑक्सिलेटर जिनको वी सियो कहा जाता है वोल्टेज कंट्रॉल ऑक्स और स्वाटवेर में आप पूछ सकते हैं दोस्तो कि मुवायल फोन सर जो डैड हो जाता है तो हम एक डेसी सप्लाइब मसीन से इसको कैसे चेक कर सकते हैं तो जनरली आब अगर मुझे थोड़ा सा यह की बाहां बता देंगा तो में को समझ में आ जाए का आप उनसे सेमसंग के मुवायल में लगी होती है उसका जो टॉप वर्जन है वो मॉडल कौन सा है उसका नाम आप बता सके और वो किसके कंपेर है उसा सेमसंग में और कॉलकम में सबसे बैस्ट क्या है और क्या एक आईसी में खासियत है जो आप बता सकते हैं कि आईसी सबसे एचे क्य और यह अगर basic knowledge है दोस्तों अगर उनको यह चीज नहीं पता है they don't know anything about this, अगर उनको यह सारी चीजे basic नहीं पता है तो यह मन के चलिए कि आप अपना दूश्व तीम में पूरा-की-पूरा गवाएंगे दोस्तों दोस्तो मैं आप आपको थोड़ा सा और एक चीज बताना चाहूंगा जो जनरली स्टूडेंट होता है उनका वो माइंडसेट क्या होता है कि जब पहली बार जब किसी इंसिटूट जाता है और पता करता है तो बेसिकली जैसे कि मैंने देखा है कि बहुत सारे जो बच्चे हो तो बच्चे क्या सोचते हैं कि अगर वह पर 15 स्टूरइंट जा रहा है मतलब वह एक अच्छा सिखा रहा है तो दो गलत है क्योंकि आप भी कहीं न कहीं उसी गलत फेमिय में है जिसमें वह 15 बच्चे हैं तो मैं यह मानता हूं मैं यह समस्ता हूं कि दोस्तों अभी वहाँ वह पर कोई भी इंस्यूट नहीं है और वह बहुत बड़े बडर लगा देते हैं, वह बहुत चादा advertisement कर देते हैं, वह आपको दस बाद काल करते हैं, बुलाने के लिए वह आपको यहां महां की बाते बूलते है और उसके बात में जब आप जाते देते हैं और कुछ जो बच्चे होते हैं जिमने होता है जो करते हैं वो ऊसके बा सके नेशनी से कंपलेट कररके हैं मेरे जितने भी बच्चे आए कि अगसाइम Tyler मेरे चाइव देते हैं यह जब हमाले एक महींने में शीख कर जाते हैं तो दोस्तो हो यह जब जब वो पहले दिन होते हैं तो उलकूर। सूच नहीं पाता हैं कि वो एक महिने में कैसे सीखेंगे ? पर जब हमारे या, एक महिने में कोर्स कम PLEAT करते हैं, तब वो समझते हैं कि हम दो से तीन महिना में जहां पढ़के रहा हैं वहां पर हमने कितना समय बढ़वाग किया और अगर आपने किसी से भी सवाल पूछे हैं और उन्होंने आंसर दिया है या नहीं दिया है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जबूर रिल्ले कियेगा और बताईएगा कि कि उनके क्या जवाब हैं इस पर दोस्तों मैंने आपसे जो भी सवाल पूचने में आप चाहते और लिख सकते हैं नोट पर द्वेक 8 और उस पर मैं आपको बताऊंगा कि उन्हों ने कितना आपको सही बताया और कितना आपको गल्ब बता है तो दूस्तो थैंक्यू वेरी मच अगें वारे चैनल को सब्सक्राइब किया और इस चैनल को एक बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी फैमली बनाई सब्सक्राइबर है और इतने सारे लोग हैं जिनता हम अपनी बात पहुचार सकते हैं तो दूस्तो जूरे रहे चैनल से थैंक्यू वेरी मच और दूस्तो अगर आपको हम इंस्टीट को जाइन करना है तो नीचे दिए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं दूस्तो मैं आप से बा सबस्क्राइब करते तो इसके बाफ में पैषमिल पर टासर आप को तो दोस्तो के और रहा है तो अग선 परदीने वारे रेरेधा तो दूस्तो आप कराओंगा तो देखें ये वह ऐप से हैं अगर इसकी बात करते हैं दोस्तो मुआल कॉम्पूनेंटर टेस्टिंग येlog क व आपको यह एप्स मिल जाएगा आपको इसको डाउलोड करना है इसके बाद में इसको open enter to institute करना है तो यह आप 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 आ गए electronic component में जहां पर आपको पदा चलेगा electronic component कैसे कहते हैं बाकी और component के बारे में देखिए दोस्तो यहाप हिंदी और दोस्तो यहां पर डिखने मिलेगा और अगर आप इसके टेखने मिलेगा हिट करने हैं तो यहीचीज को यहीं अपर में नॉर्म में अंगले दिखा ए थी यहीचीज ए दिखने मिलेगी तो तो दोस्तों यहां पर आपको सिंबॉल देखने मिलेगा तो मतलब बहुत कुछ आप से सीख सकते हैं अब बात करते हैं SMD component की क्योंकि हमारी मौल फॉन में लगी होता है SMD component किसे करते हैं और नर्मल component के से इन दोनों में क्या अंतर होता है तो सब किसी यहां बताई गई है SMD register अगर मैं बात करता हो register की कैसे checking करते हैं वो उसका रजिस्टेंस होता है और अगर reading एक आती है तो ऐसे हमाना जाता है जब कोई resistance नहीं मिलता है तो यह माना जाता है कि वो open हो गया है तो एक होता है और एक रजिस्टेंस 0 आ रहा है दूस्तों तो क्या होगा कि वो बीब बचाएगा और ये short माना जाएका तो इसी सरे सारे component को चेक कर सते हैं तो यह एप आज ही डाउलोड के लिए क्योंकि यह आज आपके लिए है यहाँ पर मैंने मोगा इयर पीस, रिंगर, माइक, बाइबरेटर के से चेक करते हैं यहाँ पर बताया गया है से चेकित, तो यह आज ही डाउलोड के लिए हैं तो यह आपको पर लाउच किया गया है तो इसको इसको लाउंच किया है तो एदम से नहीं आएगा आपको प्ले स्टोर में लिखना होगा आप प्ले स्ट्रोड में से लिखें गर देख लेते हैं कि अभर हम देख लेते हैं थाँ आप नाम आप नाम से देवरतमक्रवाल हो यहाँ पर देवरतमक्रवाल और और यहां पर पर मोर प्लिक करेंगे दोस्तों आपको बसे यह सब करने के जरूद नहीं को कि इसकी डारेट लिंक मैंने आपको नीचे दे रखी है आपको वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगी आप वहाँ पे क्लिक करके डारेट इस एक्स में पहुंच जाएंगे जो भी आपको पूछ रहा है कमेंट बॉक्स पर कीजिए मैं आपके आंसर जरूद दूँगा और अगर दोस्तों आपको रेपेरिंग करनी है तो नीचे दिए नंबर पर आप अपना नाम और एड्रेस मुझे सेंड कर सकते हैं हमाई तरक सापको कॉल आजाएंगे तो जो निया बैच है दोस्तों वह 15 तारिख से चल होने वाला है तो चलिए मिलते रहें जोड़े रहें चनल से थैंक यू वेरी मच्छ अप्स डाउनलोड करने के लिए आप गूगल प्लेस्टोर में जाकर सच बार में एससे टेलीकॉम सच करें एससे टेलीकॉम लिखें और एससे टेलीकॉम लिखने के बाद आपको हमारे मोईल रेपेरिंग एप्स जिसमें सॉट्वे और हार्डवेर और भी काफी एप्स है जिसमें मोईल रेपेरिंग वीडियो और मोईल रेपेरिंग टूल्स मोईल रेपेरिंग सॉट्वेर और मो फिए देस आपन्स मोबय रपयर इंसीटू तो गाल पौर अप्म पूंशिन 964 413 9972 दाउनो ओनोब भावर फ्री रपरिंड एंडरएप्स फिर्प्री ऑ्री देस इंसीट्व तुितों झाल झाल